प्रेज दर लॉड सभी विश्वासी भाई बहनों को प्रभु येश्व मसी में जै मसी की बाइबल शिक्षा चैनल पर आप सभी का स्वागत है हमारी इस चैनल को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के ओल बटन को जरूर दबाएं तब ही आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का नॉटिफिकेशन मिलता रहेगा आज मैं आपके लिए बाइबल की पुस्तक से दूसरा राजाओ अध्याए पांच का 15-27 वचन लेकर आई हूँ एलिशा और गहजी का जीवन तो चलिए भाईो बेहनों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं बाइबल दर्शाती है कि जब नामान कोडी एलिशा नभी के पास आया अपने कोड के इलाज के लिए तो एलिशा के बताए जाने पर उसने यर्दर नदी में साथ पार डुपकियां मारी तथा फिर उसका पूरा कोड चला गया इस विशे पर अल्रेडी चैनल पर एक वीडियो अपलोडिड है जिसका लिंक डिक्स्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है उसे विस्तार से समझने के लिए आप उसे वहां से देख सकते हैं आज हम उसके आगे के अध्याय को यहां समझेंगे जब नामान का कोड पूरी तरह ठीक हो गया तब वे एलिशा के पास उसका धन्यवाद करने पहुचा और कहने लगा कि सुन अब मैंने जान लिया है कि समस्त पृत्वी पर इसराइल को छोड़ और कहीं परमेश्वर नहीं है इसलिए अब अपने दास की भेट गरहन कर इस प्रकार नामान एलिशा को भेट देने पहुचा परंतु एलिशा ने उससे बहां कहा कि यहोवा जिसके सम्मुक मैं उपस्तित रहता हूँ उसके जीवन की शपत मैं कुछ भी भेट ना लूँगा इस परकार एलिशा नभी ने नामान से भेट लेने से इंकार कर दिया यहां एक तो हम एलिशा नभी की सच्चाई देखते हैं कि वह परमेशोर का सच्चा वाख खराई से चलने वाला उसका एक तास था जिसने चंगाई देने के बदले खुद खुछ भी भेट ना ली नामान से क्योंकि ऐसा करना यहोवा की दृष्टी में एक अपराध है ऐसी ही होना चाहिए भाईयो बेनो आज मसी के सच्चे सेवकों को भी जब हम किसी के लिए चंगाई की प्राथना करें या चर्च के अगवे किसी को चंगा करें तो उन्हें उसके बदले कोई भेट नहीं लेनी चाहिए क्योंकि परमेश्वर ने हमें मुफ्त में यह वरदान दिये हैं तो हमें भी मुफ्त में ही परमेश्वर के राज्चे में बोना चाहिए दूसरों की इन वरदानों से सेवा करके तो हमें यहां एलिशा नभी के चरितर से सीखना चाहिए कि हमें भी कैसे परमेश्वर का सच्चा सेवग बनना है बिना किसी लालच को अपने हिर्दे में रखने वाला हमें होना चाहिए दूसरी तरफ हम देखते हैं एलिशा के ही साथ रहने वाले उसके सेवग गहजी को जो एलिशा की सेवा काई में उसके साथ सात रहता था तथो यहोवा को भली बाती जानता भी था परन्तु उसका चरित्र कैसा था आगे हम देखेंगे जब नामान एलिशा से विदा लेकर उसके पास से चला गया तब गहजी सोचने लगा कि मेरे सौमी ने तो उस नामान से कोई भेट नहीं ली परन्तु मैं उसके पीछे जाकर उससे भेट अवश्य लूँगा तब गहजी नामान के पीछे दोड़ा तब जब नामान ने गहजी को उसके पीछे दोड़ कर आते हुए देखा तो नामान वहां रुका और रत से उतर कर उससे पूछने लगा कि क्या हुआ सब कुशल तो है तुम क्यों ऐसे दोड़े चले आते हो तब गहजी ने इस पर नामान को उत्तर दिया कि हाँ सब कुशल तो है परन्तो मेरे सौमी ने यह कहने को भेजा है कि एप्रेम की पहाड़ी देश से भविशे वक्ताओं के चेलों में से दो जवान मेरे यहां अभी आए हैं इसलिए उनके लिए एक की कारचांदी और दो जोड़े वस्तर दे इस परकार गहजी ने अपने सौमी एलिशा का जूटा नाम लगा कर नामान से भेट की मांग की तब नामान ने भी खुशी से गहजी को एक की कारचांदी और दो जोड़े वस्तर दे दिये अर्थार नामान ने गहजी की मांग से भी जादा उसे भेट के रूप में दिया क्योंकि वो तो पहले से ही ऐलिशा को भेट देना चाता था इसलिए उसने खुशी-खुशी गेजी को भी भेट दे दी तब गेजी ने वो सारी भेट लेकर अपने घर के बीतर जाकर छुपा दी तब गेजी भीतर जाकर अपने स्वामी ऐलिशा के सामने खड़ा हुआ तब एलिशा ने उससे पूछा कि हे गेजी तु कहा से आता है तब गेजी ने फिर जूट बोला कि तेरा दास्तों कहीं नहीं गया तब एलिशा ने गेजी से कहा कि जब से वह पुरुश अर्थात नामान रख से उतर कर तेरी और फिर कर आया और तुझे भेड दी तब से सारा हाल मुझे मालूम था और उसने कहा कि यह समेच चांदी या वस्त्र या जैतून या दाक की बारियां भेड बकरियां गाएं बैल और दास्तासी लेने का है इस परकार एलिशा नभी ने अपने सेवग गेजी को फटकार लगाई और वै परमेशर के सच्ची उपासना करने वाला प्रभू का सच्चा दास था इसलिए उस पर यहवा ने गेजी के निमित सच्चाई को जाहिर भी कर दिया कि गेजी के मन में क्या चल रहा है इसलिए एलिशा ने कहा कि मुझे सब मालूम है कि तू क्या करके और कहां से लोटा है इस पर एलिशा ने गे हालेलुया एलिशा एलिया नभी के साथ सत रहता था जो की वहबी परमेश्वर का भविशे वक्ता एक सच्चा नभी ही था तब एलिशा ने एलिया नभी के साथ रहते रहते यही सब सीखा था कि किस परकार परमेश्वर की सेवकाई करनी चाहिए और किस परकार परमेश्वर में खराई से तथा सच्चाई से चला जाता है और एलिशा वैसा ही अपने जीवन में कर भी रहा था परंटु दूसरी और हम देखते हैं एलिशा के सेवक गहजी को जो की वह भी एलिशा के साथ सात रहा और उसे देखता भी रहा कि किस परकार वह यहवा की दृष्टी में सच्चाई से वह खराई से चलता आया है परन्तु उन सब बातों का गहजी पर कोई भी असर ना हुआ फिर भी उसके भीतर शैतान ने लालच को भर दिया जिससे मैं एलिशा के साथ रहते हुए भी लालच से भर गया क्योंकि उसके भीतर परमेश्वर का वचन स्थिर नहीं बना रहा इसलिए उसमें लालच की बुराई ने अपना स्थान बना लिया और फिर उसका अंजाम किया हुआ लालच करने के कारण गहजी पर श्राप लगा तथा उसके वच पर भी फिर श्राप आया कोड का तो इससे हमें यह सीखना वा समझना है कि हमें परमेश्वर की दृष्टी में तथा अपने जीवन काल में सदा सचाई से खराई से चलना चाहिए बिना किसी लालच के ऐसा करके हम अपने वा अपने वन्ष पर श्राप लाते हैं आज के इस समय में प्रबू हमें यही सिखाते हैं जो भी मसी सेवा काई में हैं तथा जो सेवा काई में नहीं भी हैं उन्हें भी कि हमें कैसे अपने जीवन काल में जीना चाहिए परमेश्वर की सेवा बेची नहीं जाती मेरे प्रियों और ना ही हमें परमेश्वर के सेवा करने के पीछे अपने भीतर कोई लालच रखना चाहिए परमेश्वर तो सच्चा न्याई है वे हर मजदूर को उसकी हक की मजदूरी अवश्य देता है बस खुद से उसकी सेवा कर अपने भीतर कोई लालच नहीं रखना चाहिए जैसा गहजी ने रखा और श्रापित हुआ तथा अपने वन्ष को भी श्रापित किया ऐसे पाप करके हम अपने वा अपने वन्ष पर दंड लाते हैं परंतु यदि हम प्रभू की सची सेवा काई आत्मा से बरकर बिना किसी लालच के प्रभू की सेवा करते हैं तो वह और भी अधिक हमें आशिशित करता है तथा कई परकार के दानवरदानों से हमें भरता भी है जिससे हम उसका कारे और अधिक सामर से भरके कर पाएं जैसे आगे के अध्यायों में हम अलिशा नभी के द्वारा किये गए और चिनोवा चमतकारों को देख भी सकते हैं कि कैसे परमेश्वर ने उनसे और भी आश्चरे चकित कारे करवाए उनकी सेवा काई के चलते और यह भी हमने देखा कि गहजी के परमेश्वर के सच्चे दास के साथ रहते रहते भी कैसे उसके भीतर लालच की दुष्टताई कारे कर गई और वे नाश हुआ तो ध्यान दे आप भी इस अध्याय के अनुसार कि हमें कैसा मन अपने भीतर रखना चाहिए परभू की सेवा काई करते हुए तथा मसी के मार पर चलते हुए क्योंकि हमारा तथा हमारे वंश का उध्धार तथा चुटकारा हमारे अच्छे कर्म ही तै करेंगे यह तो सत्य है मेरे प्रियो कि प्रभू येश्व मसी में हमारा उध्धार हो चुका है परन्तु हम अपने बुरे चाल चलन से बस उसे खो ना दे हमें यहां समझना होगा क्योंकि गहजी भी एलिशा के साथ रहा यहाव को जानते हुए परन्तु उसने अपना आशीश अपने एक बुरे जूट वाच्चाल से और लालत से खो दिया और एलिशा ने सच्चाई वाख खराई से चलते हुए दुगना प्राप्त किया तो हमें भी मेरे प्रियो दुगना ही प्राप्त करना है ना कि जो पाया है उसे भी खो देना है केवल एक पाप को लालच को अपने भीतर स्थान दे कर क्योंकि ध्यान दे एक पाप फिर कई बुराईयों को जन्म देता है जिससे हमारा उध्धार छीन भी सकता है तता हम अपने लिए तता अपने वंश के लिए शाफित भी हो सकते हैं तो मेरे प्रियों प्रभु की सेवाकाई में निस्वार्थता से, सच्चाई से, खराई से तता शुद्विवेक के साथ समर्पन करें बिना किसी लालच के प्रभु आप ही आपकी सब जरूरतों को समय पर भूरा करता रहेगा तता आपको और भी सामर्थ के साथ चमतकारी बरदानों के साथ आशिशित भी करेगा जिससे आप उसके राज्ये में फलवंत बने रहें आज की कलीसियाओं में हमें एलिशा तथा एलिया नभी की तरह ही सेवा काई करनी चाहिए ना की कलीसिया जाते हुए परमेशर के दासों के साथ रहते हुए गहजी बनना चाहिए तो आप इस अध्याय से खुद को जात सकते हैं कि आपका चरित एलिशा की तरह है या गहजी की तरह है और खुद को परिवर्तित भी कर सकते हैं मेरे प्रियो हमें एलिशा की तरह ही प्रेम और निस्वार्थ का चालचलन रखना चाहिए गेहजी की तरह लालच और दुष्टताई का नहीं क्योंकि ऐसा करके हम अपने वा अपने पूरे वंश पर दंड लाते हैं जिससे आज हमें बचना आवशक है प्रभू आज हमें यही सिखाते हैं आज की कलिसाओं में हमें पूरी आत्मा और सचाई से प्रभू की सेवा करनी चाहिए यह समय किसी लालच या बुराई का या पाप से बटोरने का नहीं है वरनी स्वार्थ परमेश्वर से पाकर उसके दान और वर्दानों के साथ परमेशर के ही राज्ये में उत्तम सेवा काई करने का है तो आशा करती हूँ आप ऐसा ही कर रहे होंगे हालेलुया इन सक्षिप इन सवचनों के संग्षिप्त विवरन आप सभी को समझ में आया होगा परमेशर आपको अपनी पवित्रात्मा की भरपूरी से सदा भरता रहे यदि आप चाहते हैं कि दूसरे भी इने सुनकर आशीश पाएं तो आप दूसरों के साथ भी इसे बाढ़ सकते हैं क्योंकि हमारे प्रभु येशु मसी की यही इच्छा है आमें और गोड़ ब्लस यू अल